नमस्कार, मैं लूणाराम, आप देख रहे हैं फर्स्ट इंडिया न्यूज़। आज मेरे साथ खास बातचीत के लिए मौजूद हैं भाजपा के जिला अध्यक्ष श्रवणसिंह राव, जो विभिन्न मुद्दों पर बातचीत करने के लिए मौजूद हैं। मेरे साथ मौजूद हैं, हम बातचीत करेंगे। जिस तरीके से राव साहब की बीजेपी अपने संगठन को मजबूत करने को लेकर जो काम कर रही है, नए नए अभियान चला रही है और आप हर धरातल तक पहुंच रहे हैं, हर घर तक पहुंच रहे हैं, किस तरीके से पार्टी को मजबूत करने को लेकर आप काम कर रहे हैं?
भारतीय जनता पार्टी है वो कैडर बेस्ड पार्टी है और हमेशा से भारतीय जनता पार्टी संगठन को नीचे अंतिम कार्यकर्ता तक सक्रिय करने के लिए हमेशा बहुत अच्छी योजना बना के काम किया है। हम भी उसी का एक भाग हैं। दिल्ली से लेके हमारे बूथ तक की पूरी एक कड़ी जो है वो सुव्यवस्थित होवे और हर कार्यकर्ता को अपना कार्य का पता हो और हर कार्य के पास सामने एक कार्यकर्ता हो, ये भारतीय जनता पार्टी का मूल सिद्धांत है। उसी को लेकर अभी हमारे संगठन का पुनर्गठन हुआ है। उसमें जहाँ जहाँ भी आवश्यकता और ज़्यादा है, कुछ हिस्से ऐसे हैं जिनमें संगठन की संरचना चल रही है, तो वो सब हम पूर्ण कर रहे हैं और बहुत ही अच्छा जो कैडर बेस में पार्टी में एक होना चाहिए अनुशासन पर ये संगठन, उसका हम निर्माण कर रहे हैं। उसमें हम रात दिन मेहनत कर रहे हैं, सभी कार्यकर्ता कर रहे हैं और उसके अंदर हर जगह हमारे समर्पित कार्यकर्ता हैं। तो चाहे कोई चुनाव हो, अभी जैसे नगर पालिका के चुनाव आ रहे हैं तो हमारे बूथ स्तर के कार्यकर्ता अभी भी हमारे कार्य में लगे हुए हैं और जब भी चुनाव आएगा उसका परिणाम भी देखने मिलेगा। मैं
कोरोना महामारी के चलते केंद्र ने पूरा जो काम किया, लॉकडाउन किया और कोशिश की कि जितना कोरोना को हराया जा सके। आप कैसे देखते हैं प्रधानमंत्री का एक साल का कार्यकाल भी पूरा हो चुका है, दूसरी बार प्रधानमंत्री बने, देश को बड़ी सौगातें दी हुई, तीन सौ सत्तर धाराएं हटाई और तमाम जैसे राम मंदिर की बात हो, तमाम जो बीजेपी के बड़े मुद्दे थे वो क्लियर हुए हैं। तो ऐसे में आप कैसे देखते हैं एक साल को?
जी, अगर वास्तव में देखा जाए तो जो प्रधानमंत्री जी का दूसरे कार्यकाल का एक वर्ष पूर्ण हुआ है, वो एक इतिहास के अंदर शायद 500 साल में ऐसा एक कोई कार्यकाल, सुवर्ण कार्यकाल आया होगा जिसके अंदर भारत माता को इतने ज़बरदस्त निर्णय हुए, इतने एकता के, विशेषकर 370 का हटना, ये एक भारत को अखंड बनाने का मील का पत्थर है। अभी तक अखंड हम जरूर कहते थे, लेकिन कहीं न कहीं ऐसा जरूर था कि उसके अंदर हमारे मन में टीस थी कि भारत अभी जो हम अखंड बता रहे हैं उसमें कोई न कोई कमी है, उसकी सुधार की आवश्यकता है। बहुत बड़ा ऐतिहासिक निर्णय हुआ, इतिहास याद रखेगा। राम मंदिर का मुद्दा है, कई कारणों से आपको ध्यान ही होगा, कांग्रेस के कपिल सिब्बल ने सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दिया था कि इनकी सुनवाई 2019 से पहले नहीं की जाए। ऐसे विविध कारण, बिना मतलब के कारण लटका कर कांग्रेस ने हमेशा ऐसा रखा है कि ये दोनों समुदाय आपस में लड़ते रहें और हमारी सत्ता वो चलती रहे। उसका उनका जो षड्यंत्र है उसका अब जाके कहीं खात्मा हुआ है और केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि नहीं, बिल्कुल सुनवाई कीजिए और जो भी स्थितियाँ होगी उसके लिए हम तैयार हैं, जो भी परिस्थितियों को हम अपने आप संभालेंगे और इसका सुप्रीम कोर्ट निर्णय करे। हमारे सामने कोर्ट ने निर्णय किया, न्याय किया और आज राम जी मंदिर बनने का बहुत बड़ा जो सैकड़ों वर्षों से जिनका इंतजार कर रहा था भारत, उसका सपना सच हुआ। और बाकी जैसे आपने बताया कोविड का, कोविड के अंदर तो जो भारत ने करके दिखाया उसकी प्रशंसा पूरा विश्व कर रहा है। डब्ल्यू एच ओ में कई बार प्रशंसा हुई, आप देख रहे हैं। और प्रति व्यक्ति कोरोना का दर है वो विश्व में सबसे कम भारत में है और रिकवरी रेट सबसे कम भारत में है। और जबकि ऐसा लग रहा था जब कोरोना का संक्रमण शुरू हुआ उस समय ऐसा लगता है कि भारत की स्थिति इतनी दयाजनक हो जाएगी, यहाँ कोई संभालने वाले नहीं मिलेंगे। आम आदमी में चर्चा थी, कई जगह हम बैठते थे कि यार कोरोना हमारे भारत में तो कैसे संभालेंगे, ये एक प्रश्न था। लेकिन मोदी जी ने पूरा समय पे निर्णय लिए, समय पर लॉकडाउन लगाया, समय पे अनलॉकडाउन किया, उसकी पूरी की पूरी व्यवस्था की, चाहे वेंटिलेटर से लेके, चाहे बेड से लेके, चाहे हमारे मेडिकल स्टाफ से लेके पूरी डॉक्टर्स की टीम वगैरह, पूरा ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर दिया कि अब कोरोना आ रहा है तो ज़रूर एक चिंता का विषय हो है, उसमें कोई दो मत नहीं है, लेकिन उसको हम निपट रहे हैं, आराम से निपट रहे हैं। विश्व में सबसे कम मृत्यु दर होना और विश्व में प्रति लाख आबादी में सबसे कम कोरोना होना, ये दोनों जो सिद्धियां हैं ये विश्व में भारत ने हासिल करके पूरे विश्व को अपनी तरफ आकर्षित किया है। और अभी भी दो दिन पहले ही हमारा आई सी एम आर ने कहा कि हम पंद्रह अगस्त के आसपास में वैक्सीन कोरोना की लॉन्च कर देंगे। बहुत बड़ी सिद्धि है, बहुत बड़ी सिद्धि। विश्व खुद देखने लग गया कि भारत अचानक कहाँ से इतना बड़ा उदय हो गया। और इसके सिवाय अगर देखें तो ऐसी बातें हो रही थी, विपक्ष इस तरीके से बात कर रहा है कि लॉकडाउन हुआ, कोरोना आया, मतलब भारत तो पूरा ख़त्म हो गया, अब कुछ बचा ही नहीं है। हमारे सामने एक ऑथेंटिक आंकड़े मैं आपको देना चाहूँगा, जीएसटी का जो रेवेन्यू है वो अप्रैल के अंदर लगभग पैंतीस हज़ार करोड़ के आसपास था, जो हमारा एवरेज लगभग एक लाख करोड़ के आसपास रहना चाहिए, रहता था पहले। मई में जाके वो पैंसठ हज़ार करोड़ हुआ और अभी जून के अंदर निन्यानवे हज़ार करोड़ हो गया। तो मतलब ती, तीसरे महीने जाके तो हमारा जो अर्थतंत्र था वो वापस पटरी पे आ गया। ये उनकी दूरदर्शिता थी। और उसके साथ में जो मोदी जी ने आत्मनिर्भर भारत का नारा दिया, ये बहुत बहुत बड़ी विश्व के अंदर बहुत कम ऐसी घटनाएं हो गई जिसमें मुखिया ने इस तरीके से देश को खड़ा होने के लिए आह्वान किया। और केवल आह्वान ही नहीं, शाब्दिक आह्वान ही नहीं, उसके लिए जो आवश्यक सुधार थे, जो वित्तीय सहयोग था, वो पूरा का पूरा किया है। ऐसा नहीं केवल आह्वान है, आह्वान के पीछे आत्मनिर्भर पैकेज आप देख लीजिए, इक्कीस लाख करोड़ रुपए का, विश्व के अंदर शायद बहुत कम देश होंगे जहाँ पे इतने बड़े पैकेज की घोषणा हुई होगी। और उसको लागू करने के लिए एक छोटी से छोटी, छोटी से छोटी अंतिम व्यक्ति तक वास्तविक जगह पे ये आर्थिक सहायता पहुंचनी चाहिए, उनको संबल मिलना चाहिए, उसकी पूरी की पूरी रूपरेखा तय की। और आज उसका परिणाम हमारे सामने आ गए। दो महीने के बाद में देश वापस एकदम पूर्ण गति के साथ काम करना शुरू हो गया। हाँ, ज़रूर कुछ महानगरों में वगैरह में जो कुछ ऐसे पॉकेट है जहाँ भी थोड़ा डिस्टर्ब है, लेकिन अब लोगों को विश्वास हो गया कि नहीं, हम इस विपदा से बाहर निकल गए। तो आर्थिक पैकेज देख लीजिए, आत्मनिर्भर भारत पैकेज देख लीजिए, कोरोना का पूरा का पूरा मैनेजमेंट देख लीजिए। अभी तुरंत में एक छोटी सी मैं आपको बात बताना चाहूँगा कि दिल्ली के अंदर जब कोरोना ऐसा लग रहा था कि एकदम भयंकर स्वरूप ले रहा है। तो हमारे गृह मंत्री जी ने सबको बुला के बैठ के पूरा का पूरा उसका किया और अभी पिछले तीन चार दिन के आंकड़े घटने लग गए। तो जो केंद्र सरकार और मोदी जी की टीम काम कर सकती है वो असंभव है। हिंदुस्तान के इतिहास में पहले ऐसे किसी ने नहीं कर पाए थे, वो कर रहे हैं, उसके परिणाम आ रहे हैं और देश आज उनके साथ पूरा कंधे से कंधा मिला के खड़ा है। भारतवासी हर एक को आज विश्वास हो गया कि मोदी जी है तो मुमकिन है, उसको उन्होंने पूरा किया है। तो भाजपा ने एक अपने आप ने मिसाल कायम कर दी कि हम केवल राजनीतिक कार्यकर्ता नहीं, हम सामाजिक सेवा के कार्यकर्ता हैं।
आ, बात हो रही है किसानों पे आते हैं। किसानों के जो मुद्दे हैं वो लंबे समय से संघर्ष होते रहे हैं, लेकिन किसानों का वास्तव में जो समाधान होना चाहिए था वो हो नहीं पा रहा है। समर्थन मूल्य की बात हो, पिछले दिनों आपने मुख्यमंत्री से भी मांग की थी जीरे की जो फसल है उस पर समर्थन मूल्य बढ़ाया जाए। आप कैसे देखते हैं किसानों को समर्थन मूल्य बढ़ाने को लेकर जो राहत मिलनी चाहिए वो कब मिल पाएगी?
देखिए, मोदी जी की प्रथम सरकार के दिन, पहले दिन के संकल्प में गरीब और किसान उनकी सबसे प्रथम प्राथमिकता रही है और उन्होंने अंतरात्मा से प्रयत्न किए हैं कि इस देश का किसान पैंसठ साल से दर दर की ठोकरें खा रहा है और वो हमारा अन्नदाता है, वो खुद आज की तारीख में ऐसी स्थिति होगी कि वो भूखा रहने के कगार पे आ गया है। तो उन्होंने प्रथम दिन से खूब सारे ऐसे कार्य किए जिसमें किसानों को खूब सारी व्यवस्थाएं मिली। मैं आपको बता दूं, हम कई किसानों के साथ में बैठते हैं तो कई किसानों ने सहज भाव से बोला है कि हम पैंसठ साल के बाद पहली बार हमें सरकार से कोई न कोई वास्तविक रोकड़ के रूप में कोई सहायता मिली है। खूब सारे किसान हैं, शायद ही ऐसे कोई किसान होंगे जिनको पाँच साल में केंद्र सरकार की योजनाओं से कोई न कोई वित्तीय सहायता न मिली हो, चाहे बीमा ऋण के माध्यम से, चाहे आपदा प्रबंध के माध्यम से, चाहे समर्थन मूल्य के माध्यम से ज़्यादा रेट मिलना, इसके सिवा सामाजिक जो लाभ दूसरी हमारी योजना है केंद्र सरकार की, उनके लाभ मिले हैं। तो केंद्र सरकार का तो खूब प्रयास रहा है कि किसान को संबल किया जाए। मोदी जी ने पहले भी बताया 2022 तक हम किसान की आय दोगुनी करना चाह रहे हैं, उसमें खूब उन्होंने एमएसपी बढ़ाई। हमारे सामने की बात है, मूंग ले लीजिए, बाजरी ले लीजिए, बाजरी की एमएसपी मतलब एमएसपी में था ही नहीं बाजरा, और बाजरा का रेट हज़ार रुपया चलता था, आज वही बाजरा चौबीस सौ रुपया हो गया। पहले दो हज़ार हुआ, फिर चौबीस सौ रुपया कर दिया, आज दो हज़ार, बाईस सौ, तेईस सौ रुपया में अगर बाजरा बिकता है तो किसान की आय तो वैसे ही हम देखें तो डबल हो रही है। इसी तरह से खूब सारे ऐसे मूंग है, ऐसी कई हमारी फसलें हैं। लेकिन ये ज़रूरी है कि कुछ मसाले की ऐसी फसलें हैं जो एमएसपी में लाने की मैंने मांग भी की, केंद्र से भी की और राज्य सरकार से भी की। जैसे विशेषकर हमारे सांचौर क्षेत्र में जीरे का बहुत बड़ा उत्पादन होता है और गत साल ये जीरे की जो बाज़ार मूल्य था वो 160 के आसपास रहा था। इस साल वही बाज़ार मूल्य 120 और 110 के आसपास रह रहा है। तो इस साल में किसान ने दोहरी तीरी मार झेल दी। सबसे पहले तो तीड़ का जो आक्रमण हुआ उससे किसानों को काफ़ी नुकसान हुआ, उसमें जीरे में विशेष नुकसान हुआ।
उसके बाद रेट के अंदर उनको तीस परसेंट कम हो गया। तो एक तरीके से मैंने मांग की केंद्र और राज्य सरकार से कि भाई जीरे का एमएसपी कम से कम एक सौ अस्सी रुपये किसान को मिलना चाहिए। तो हमारे केंद्र में हमारे आदरणीय राज्य मंत्री कैलाश जी चौधरी साहब से बात हुई थी, तो उन्होंने बताया था कि अगर राज्य सरकार प्रस्ताव भेजती है तो केंद्र इसमें सहानुभूतिपूर्वक पॉजिटिवली इसको करेगी। आप वहाँ से प्रस्ताव भिजवाई। मैंने यहाँ से मांग मुख्यमंत्री जी को दिए हुए लगभग चार तीन महीने हो गए, कोरोना शुरू हुआ उस समय की बात है, अभी तक उसका कोई जवाब आया नहीं। वापस हम मांग रखेंगे और बिल्कुल ये किसानों का उत्पाद सही भाव से बाज़ार में बिके, ये हमारे सरकारों को व्यवस्था करनी ही चाहिए, ये उनका अधिकार है। ये कोई सरकारें मेहरबानी नहीं कर रही, केवल घोषणाएं करने से काम नहीं चलेगा। हम किसानों के साथ हैं, किसानों के साथ हैं, ऐसे फोटो गिराने से किसानों के साथ नहीं हो। किसान के जेब में आप क्या दे रहे हैं इसकी आपको चिंता करनी चाहिए। एमएसपी मैंने लेटर में बहुत विवरण से लिखा था कि आप जीरे की एमएसपी करने से सरकारों के ऊपर कोई बोझ नहीं आएगा, लेकिन जो एक मूल्य निर्धारण की पद्धति वो ऐसी हो जाएगी, क्योंकि अगर एमएसपी के सामने तो व्यापारी या जो भी उपभोक्ता वो भी देखेगा इतनी एमएसपी है तो मुझे ये रेट से ये उत्पाद लेना चाहिए। केवल एक निर्णय करने की बात थी, लेकिन क्या राज्य सरकार ने उस पर ध्यान नहीं दिया और जब तक राज्य सरकार उसको नहीं करेगी वहाँ तक और कोई कुछ कर नहीं सकता। हमारी व्यवस्था ही ऐसी है। ये जीरे की मतलब एक सौ अस्सी रुपया एमएसपी होए, ये मैं मांग वापस कर रहा हूँ और मैं पत्र के द्वारा भी अभी मैंने वापस मांग की है और मैं मांग करूँगा। और जहाँ उचित जैसे हमारी केंद्र में सरकार वहाँ मैं बात कर ही रहा हूँ, वहाँ तैयारी है, लेकिन राज्य सरकार अगर इसका संज्ञान लेके करे तो किसानों का भला हो सकता है। दूसरा एक और मैं मुद्दा यहाँ रखना चाहता हूँ कि हमारे एरिया में अभी अनार की खेती खूब अच्छी मात्रा में होने लगी है और अनार सांचौर के काफ़ी काफ़ी ज़्यादा किसानों ने अनार की खेती की है। अब अनार की खेती यहाँ किसान कर रहे हैं, लेकिन अनार के लिए दूसरा जो मार्केट की व्यवस्था है उनका वैल्यू एडिशन करने की है या अनार का जूस बन जाए, ऐसा कोई न कोई प्रोजेक्ट सरकार को यहाँ पे किसी भी तरीके से यहाँ पे किसानों को मार्केट की या उत्पाद की व्यवस्था करनी चाहिए। अब हो क्या रहा है, किसान उत्पादन तो कर रहा है, उनको मार्केट नहीं मिल रहा है और उस उत्पादन का यहाँ पे कोई वैल्यू एडिशन नहीं हो रहा है, इसलिए किसान को औने दोने दाम पे बिक रहा है और किसान उसमें लूट रहा है। तो इसके लिए भी मैंने मांग रखी है कि भाई अनार के लिए सांचौर के अंदर कोई मार्केट ऐसी बने और कोई ऐसा प्लांट लगे जिसमें अनार के द्वारा जूस है या और भी उसकी कोई दूसरी जो उपयोगी आइटम है वो यहाँ यहीं बने तो किसान को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। एक बहुत बढ़िया योजना केंद्र सरकार की है, मैं आपके माध्यम से सभी किसान भाइयों से निवेदन करना चाहूँगा कि FPO, food producer organisation, Modi ji की बहुत सुंदर योजना है। मोदी जी ने प्रथम कार्यकाल में ये रखी थी। इसके माध्यम से महाराष्ट्र में, गुजरात में, कर्नाटक में खूब सारे किसानों ने प्रगति की है। मैं हमारे राजस्थान के किसानों से भी निवेदन करना चाहूँगा, हमारे जालोर के किसानों से भी निवेदन करना चाहूँगा कि आप इस एफपीओ के अंदर अपना रजिस्ट्रेशन कराएं। बहुत साधारण प्रकार का इसका प्रोसीजर है, कोई ज़्यादा डरने की आवश्यकता नहीं, बहुत सीधी साधी योजना है। इसके अंदर किसान उस कंपनी के भागीदार बन जाएंगे। उस कंपनी को संचालन करने के लिए केंद्र सरकार प्रथम दिन से ही जब रजिस्ट्रेशन होगा कुछ न कुछ कर्मचारियों के वेतन के लिए पैसा देना शुरू कर देती है और उस कंपनी के माध्यम से आप आपके उत्पाद स्टॉक कर सकते हैं, उत्पादों का प्रसंस्करण वैल्यू एडेड कर सकते हैं, प्रोसेसिंग कर सकते हैं। उसके लिए आप machinery, plant, cold storage, warehouse कुछ भी बनाएंगे, उसमें केंद्र सरकार सब्सिडी देगी और उसका जो लाभांश होगा वो किसानों के बीच में बांटा जाएगा। तब किसान की जो दुर्दशा है इसका अंत होगा, ऐसा भारतीय जनता पार्टी, केंद्र सरकार और हम सभी का मानना है।
जिस तरीके से बात किसानों की हो रही है, नर्मदा नहर परियोजना पे आते हैं, जैविक खेती पे आते हैं, जैविक खेती पे केंद्र सरकार फोकस कर रही है, लेकिन किसानों की जो रुचि है वो धीरे धीरे बढ़ रही है। जितनी तीव्रता जैविक खेती में आनी चाहिए उतनी अभी नहीं आ पाई है। तो किसान जागरूक हो, जैविक खेती करे जिससे ये बीमारियों से दूर हो, उसको लेकर केंद्र सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए?
ये लूणाराम जी बहुत ही बढ़िया प्रश्न आपने किया। मैं आपको बताता हूँ कि जो जैविक खेती और अभी जो जहरीली खेती है, ये हमारे भारत के लिए एक बहुत बड़ा आज का सोचने का विषय हो गया है। और जो जहरीली खेती है इसने भारत को अभी अभिशापित कर दिया है, इसको हर तरीके से बहुत नुकसान किया है। खेती आपकी महंगी हो गई, आपके उत्पादन जहरीले हो गए, आपके पास बाहर कोई मार्केट नहीं। आज के समय में धीमे धीमे बाहर के जितने भी विदेशों में है वहाँ पे जहरीले उत्पादनों पे प्रतिबंध लग रहा है। हम यहाँ उत्पादन खूब ज़्यादा करते हैं लेकिन वो कोई लेने वाले नहीं होते हैं। ये जो दुष्चक्र है ये कहीं न कहीं एक बहुत बड़ी साजिश के तहत हुआ होगा, ऐसा मुझे लगना है। उन जहरीली कंपनियों को उत्पाद बेचने के लिए सरकार ने आंख मूंद के उनको यहाँ पे जहर बेचने दिया और उसका दुष्प्रभाव हमारे समाज के स्वास्थ्य पे इतना गंभीर पड़ा है कि जितने भी आज हमारे सामने ये बीमारियाँ होती है वहाँ मुख्य जो कारण है वो जहरीला खाद्यान्न खाने से, जहरीले अनाज का सेवन करने से हो रहा है। हम सभी को, हम सभी का दायित्व है, हम अच्छे समाज का निर्माण करना चाहते हैं तो हमें जैविक की तरफ लौटना चाहिए। अब लोगों को ऐसा लग रहा है कि जैविक कोई अपने आप में बहुत बड़ी खोज है, जैविक बहुत बड़ा कोई इतना बड़ा फंडा है कि हम नहीं कर सकते। कुछ भी नहीं है। जैविक मतलब हमारी पारंपरिक खेती, जो हमारे बाप दादा वडेरे करते थे वो खेती, उसको जैविक बोलते हैं। जिसमें जहर नहीं डालते हैं वो जैविक। अब किसानों को ऐसा एक डरा दिया अंदर से कि ये नहीं डालेंगे तो उत्पादन कम हो जाएगा, ये नहीं। मेरे सामने सैकड़ों ऐसे किसान हैं जिन्होंने प्रथम साल थोड़ा बहुत कमी पेशी रही होगी, दूसरी तीसरी साल से उनके उत्पादन उन जहरीले रसायनों के सामने और ज़्यादा बढ़े। तो इस तरीके से अगर हम देखें जाए देखने जाएं तो हम जहरीली खेती से मुक्ति पाने के लिए जैविक खेती की तरफ लौटें। इसमें केंद्र सरकार भी मदद कर रही है और इसके अंदर जो चाहिए वो आजकल ऑर्गेनिक जो जैविक रसायन और जैविक खाद ये भी बाज़ार में खूब आने लग गया है, जिसमें गोमूत्र से, नीम से, एरंड की खड़ी से, गुड़ से, इस तरीके के पूरे के पूरे जो बना के उसका जो सॉल्यूशन आ रहा है, उसका जो केमिकल का रूप है, उन्होंने एक तरीके से जहरीले रसायन के सामने बिना अमृत रसायन तैयार किया है। हमारे खूब सारे ऐसे उद्यमी हैं उन्होंने।